Hello dosto, मैं सुमित आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूं KTECK TUTORIALS में। दोस्तों, हमारा चल रहा था ग्राफिक डिज़ाइनिंग, जिसमें हमने लास्ट क्लास में देखा था कि हम मैनुअली टाइप करके कैसे एक नया साल का Calender बना सकते हैं। लेकिन आज मैं आपको एक और तरीके से Calender बनाना बताऊंगा जो बिल्कुल ही ज़्यादा टाइपिंग वर्क आपको नहीं करना पड़ेगा और आप अपनी तरफ से उसमें फॉर्मेटिंग भी दे सकते हैं। ऑटोमेटिकली ये Calender जो है वो डिज़ाइन हो जाएगा। आपको कोई डेट्स वगैरह के लिए आपको ज़्यादा डिज़ाइंस नहीं करने पड़ेंगे। तो आइए स्टार्ट करते हैं। मैंने यहाँ पे अपना Corel Draw ओपन करके रखा हुआ है और यहाँ पे मैंने अपनी एक ए फोर साइज़ की शीट ले रखी है। अब ए फोर साइज़ की शीट लेने के बाद यहाँ पे मेरे पास टूल्स मेन्यू में जाके एक ऑप्शन आता है macros का, और macros में रन मैक्रो में मैं क्लिक कर देता हूँ। जैसे ही मैं रन मैक्रो पे क्लिक करूँगा, ये मुझे आ, नाम पूछता है। सबसे पहले एक बॉक्स आ जाता है मेरे पास रन मैक्रो का, जिसमें मुझे मैक्रो का नाम पूछता है। दोस्तों, मैक्रो का क्या काम होता है कि आप कोई भी डिज़ाइन बनाते हैं या फिर कोई भी पैटर्न या फिर एक्स वाई जेड कुछ भी डिज़ाइनिंग काम आप Corel Draw में करते हैं, तो उसमें आप एक काम कर सकते हो कि कुछ रिकॉर्ड करके रख सकते हो, डिज़ाइन का पैटर्न या फिर डिज़ाइन का कुछ भी टिप्स आप रिकॉर्ड करके रख सकते हो, ताकि आपको खाली एक कमांड के ज़रिए आपका पूरा डिज़ाइन ऑटोमेटिकली बन के आ जाए। तो यहाँ पे मैं मैक्रो का नाम अभी नहीं दूंगा क्योंकि मैंने कुछ रिकॉर्ड करके नहीं रखा है। यहाँ पे macros मुझे किस में यूज़ करना है वो मैं देखता हूँ। इसी में ही और भी ऑप्शंस आ जाते हैं, जैसे यहाँ पे सेकंड ऑप्शन आ गया Calender विजार्ड। Calender विजार्ड जैसे ही मैंने ऑन किया तो यहाँ पे देखिए Calender विजार्ड का नाम आप दे सकते हो। आप बाय डिफ़ॉल्ट यहाँ पे विजार्ड क्रिएट Calender नाम आता है, अदरवाइज़ आप दूसरा नाम भी यहाँ पे टाइप कर सकते हो। मैं इसको कर देता हूँ रन। जैसे ही दोस्तों मैं रन करता हूँ, यहाँ पे ओबेरॉन Calender विजार्ड वर्जन 3.7 आ जाता है। नए वर्जन्स में भी ये ऑप्शंस होता है और इससे हम बड़ी ही आसानी से Calender जनरेट कर सकते हैं। यहाँ पे सबसे पहले आपके पास आ जाता है Calender date. Calender date में आप अपनी डेट सेट्स कर सकते हैं या फिर कौन से मंथ का आपको Calender बनाना है वो आप बना सकते हैं। जैसे बाय डिफ़ॉल्ट जनवरी का Calender आप बना सकते हैं क्योंकि जनवरी पे चेक है। मैं यहाँ पे सबसे पहले ईयर सेट कर लेता हूँ कि यहाँ पे मुझे 2021 का Calender बनाना है। और यहाँ पे एक दो बटन्स आप देख रहे हैं, ऑल एंड नन। इससे क्या होगा कि ऑल पे अगर मैं क्लिक करूँगा तो सारे मंथ्स हमारे सेलेक्टेड हो जाएंगे और आप एक साथ 12 महीनों का Calender बना सकते हो। अलग-अलग पेजेस पे बन जाएंगे, पेजेस में डिवाइड हो जाएंगे। उसमें आप फिर एक काम कर सकते हो, एक एक Calender में आप अलग अलग डिज़ाइन दे सकते हो, जैसे मैंने आपको लास्ट ट्यूटोरियल में बताया था। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आप राइट साइड में देखते हैं प्रीव्यू आ जाएगा। जो भी एक्शन मैं इसमें दूंगा उसका प्रीव्यू आप यहाँ पे देख सकते हैं। यहाँ पे लैंग्वेज मैं इंग्लिश में दूंगा। नेक्स्ट ऑप्शन हमारे पास आ जाता है दोस्तों वीक स्टार्ट ऑन। संडे से वीक स्टार्ट करना चाहते हैं या मंडे से वीक स्टार्ट करना चाहते हैं, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों कि आप हफ्ता कौन से दिन से शुरुआत करना चाहते हैं। मैं संडे से शुरुआत कर देना चाहता हूँ। यहाँ पे एक और बटन आ रहा है हॉलीडे, जिस पे मैंने माउस पॉइंटर रखा तो इसमें एक कुछ लिखा आ रहा है define holidays for current language. आप यहाँ पे Calender के लिए आ, कुछ जो हॉलीडेज़ होती हैं वो डिफाइन करके रख सकते हैं। जैसे जनवरी में थर्टीन ऑफ जनवरी को मकर संक्रांति एंड लोहड़ी होती है, वैसे तो मकर संक्रांति फोर्टीन को होती है, मैंने यहाँ पे डिफाइन करके रखा हुआ है, तो आप इसमें ऐड एंड मॉडिफाई करके रख सकते हैं। या फिर यहाँ पे मकर संक्रांति हटा देते हैं और यहाँ पे लोहड़ी लिख देते हैं सिर्फ, और ऐड एंड मॉडिफाई करके मैं इसको चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे जनवरी फोर्टीन को अगर मैं करूँ तो लोहड़ी की जगह मैं अब लिख सकता हूँ मकर संक्रांति, तो मैंने ये लिखा और इसको ऐड कर देता हूँ मैं यहाँ पे। 26 जनवरी को जैसे रिपब्लिक डे होता है, या फिर थर्टीन ऑफ मार्च को होली, और ट्वेंटी सॉरी फिफ्टीन ऑफ अगस्त को इंडिपेंडेंस डे। ऐसे ही और भी साल की बहुत सारी गजेटेड छुट्टियाँ या फिर प्राइवेट छुट्टियाँ होती हैं, हॉलीडेज़ होती हैं, जो आप यहाँ पे डिफाइन कर सकते हो ताकि आपके Calender में वो दिखाई दे जाएँ। अब देखिए दोस्तों मैं इसको क्लोज़ कर देता हूँ और यहाँ पे हमारे पास लेआउट्स आ जाते हैं कि आपको जो Calender रखना है वो किस तरह से रखना है। जैसे यहाँ पे आ गया मंथ लार्ज 12 प्लस 12 स्मॉल, तो कुछ इस तरह के का आपका लेआउट आ जाएगा। यहाँ पे कुछ राइट साइड में लेके कुछ इस तरह से आ जाएगा, या फिर और भी इमेजेस आप जैसे इमेज रखना चाहें कुछ सेंटर में, या फिर आपका जो लेफ़्ट राइट में इमेजेस है आप वो रखना चाहें, या फिर आप अपना कुछ इस तरह से यहाँ पे इमेज रखना चाहें तो आप रख सकते हैं। तो मैं कुछ इस तरह से ही इमेज रख लेता हूँ, वो ये एक ही Calender जो एक ही पेज पे बनेगा। आपके पास ऑप्शंस हैं, अगर आप यहाँ पे और भी देखना चाहें, जैसे मैंने ईयर ट्वेल्व स्मॉल का देना है तो मैं यहाँ पे बारह मंथ्स एक साथ दे सकता हूँ, चार चार महीने तीन तीन रोज़ में, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है दोस्तों। तो मैं यहाँ पे जैसे ये कुछ ले लेता हूँ, यहाँ पे आप अपनी इमेज रख पाएंगे, या फिर आप यहाँ से देखिए कुछ इस तरीके के राइट में रख पाएंगे इमेजेस, या लेफ़्ट बॉटम में अगर आपको रखना है तो यहाँ पे इमेजेस आप रख पाएंगे।
तो यहाँ पे दोस्तों मैं कुछ यही लेआउट ले लेता हूँ और इसमें मैं इमेज रख दूंगा कुछ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे मार्जिन्स आते हैं, जो आप यहाँ पे देख सकते हैं कि ये कुछ जगह छोड़ के आ रहा है हमारी शीट पे, लेफ्ट से, टॉप से, बॉटम से। तो ये बाय डिफ़ॉल्ट 0.394 इंचेस का होता है। आप इसमें मॉडिफाई करके ज़्यादा भी रख सकते हो और कम भी रख सकते हो, बट मैं मेरे हिसाब से ये ओके है, इसलिए मैं ज़्यादा मार्जिन नहीं लेता और मैं यहाँ पे इनको यही सेट रहने देता हूँ। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे यूनिट्स आप इंचेस से मिलीमीटर, सेंटीमीटर या पॉइंट्स में चेंज कर सकते हैं। मैं इंचेस में ही रख रहा हूँ। और यहाँ पे create calendar in current document को मैं चेक करके ही रखूँगा। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे एक नया ऑप्शन और आता है आगे का कि मैं इसको एक्सपेंड करके बड़ा करके देख सकता हूँ इसका प्रीव्यू कि कितना बड़ा प्रीव्यू आएगा यहाँ पे। जैसे ये इतना बड़ा प्रीव्यू ये दिख रहा है, और अगर मैं कोलैप्स कर दूंगा तो यहाँ पे छोटा प्रीव्यू आ जाएगा जो अभी हम देख रहे थे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे एक ऑप्शन आता है स्मॉल हेडर का। स्मॉल हेडर क्या कहता है कि आपकी जो मंथ्स की जो सेटिंग्स है वो आप यहाँ पे कर सकते हो स्मॉल हेडर्स। जैसे मैंने फॉन्ट यहाँ पे रखा टाइटल का, मैंने कहा फॉन्ट मैं रख लेता हूँ कुछ ये वाला, इसका प्रीव्यू आपको देखने को मिल जाएगा, या फिर कुछ इस तरीके का रख लेता हूँ। और यहाँ पे मैं इसको कर देता हूँ 14 या फिर 18 20 के करीब कर देता हूँ ताकि ये थोड़ा सा बड़ा आ जाए। ओके कर देता हूँ यहाँ पे अंडरलाइन करके। देखिए जनवरी का फॉन्ट कुछ इस तरीके का आ गया। अब मैं इसके टेक्स्ट का कलर चेंज कर सकता हूँ। यहाँ पे मैं रेड कलर दे रहा हूँ, आप कोई सा भी कलर दे सकते हैं, बाद में हम मॉडिफाई कर सकते हैं। बैकग्राउंड का कलर अगर आप देना चाहो तो दे सकते हो। जैसे मैंने कुछ लाइट ग्रीन यहाँ पे रखा तो मैं ओके करता हूँ तो ये लाइट ग्रीन में आ जाएगा। आप अपनी मर्ज़ी से कोई सा भी कलर दे सकते हैं बैकग्राउंड का। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे आता है हेडर्स, जो हमारे जो डेज़ के नेम्स हैं, जैसे Sunday, Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, इनको भी आप मॉडिफाई कर सकते हो। इसमें भी आप फॉन्ट्स चेंज कर सकते हो। जैसे मैंने फॉन्ट चेंज किया कुछ ये वाला, और यहाँ पे मैं बोल्ड कर देता हूँ और इनका फॉन्ट साइज़ 12 रख देता हूँ, ओके कर देता हूँ। और इनका मैं जो कलर है वो भी रख देता हूँ, कुछ ब्लू के करीब रख लेता हूँ मैं यहाँ पे, डार्क ब्लू कुछ इस तरह से। और यहाँ पे हाईलाइट संडे तीसरा ऑप्शन आता है। इससे पहले दोस्तों इसकी है, आप इसकी फॉर्मेटिंग पूरी कर लीजिए। जो यहाँ पे मैंने ब्लू कलर दिया टेक्स्ट को, यहाँ पे मैं वाइट कलर दे सकता हूँ बैक को, या फिर आप अपनी मर्ज़ी से कोई भी कलर दे सकते हैं। जैसे ब्लू लगेगा सियान पे, तो मैं सियान इसमें 100% कर देता हूँ और मैं ओके कर देता हूँ, तो देखिए सियान कलर आ गया।
अब यहाँ पर दोस्तों मैं बॉर्डर अगर हटाना चाहूँ, जैसे लेफ़्ट से बॉर्डर हट जाएगा, मैं एक्सपेंड करके दिखा देता हूँ यहाँ से। कुछ इस तरह से सारी फॉर्मेटिंग सारे मंथ्स पे अप्लाई हो जाएगी और कोलैप्स करूँगा तो खाली एक ही मंथ का दिखाएगा। तो मैं यहाँ पे दोस्तों स्मॉल हेडर में ही आता हूँ। यहाँ से मैं लेफ़्ट बॉर्डर हटा सकता हूँ, राइट बॉर्डर हटा सकता हूँ और बिलो एंड एबव का बॉर्डर भी मैं हटा सकता हूँ, वो आपके ऊपर डिपेंड करता है। तो मैं ये सारे बॉर्डर्स अभी रख लेता हूँ और पोजीशन मैं टॉप बाय लेफ़्ट दूँ या बॉटम टू राइट दूँ, नीचे से आपको अगर देना है तो वो ठीक है, लेकिन कैलेंडर्स में हमेशा टॉप से ही इसका अलाइनमेंट होता है या पोजीशंस आप कह सकते हैं। उसके बाद दोस्तों यहाँ पे स्टाइल देना है कि आप अपने डेज़ का नाम शॉर्ट फॉर्म में लिखना चाहते हैं या फिर फुल वर्ड लिखना चाहते हैं या फिर वन लेटर में लिखना चाहते हैं। मैं वन लेटर में ही मेरे लिए बहुत अच्छा लग रहा है इसमें। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे स्मॉल बॉडी का ऑप्शन आ जाता है, जिसमें मैं अपने सारे जो डेज़ हैं, नंबर्स हैं, डेज़ जो डेट्स हैं, उनको मैं मॉडिफाई कर सकता हूँ। जैसे मुझे वर्टिकल में चाहिए तो मैं वर्टिकल में ले सकता हूँ, हॉरिजॉन्टल में चाहिए तो हॉरिजॉन्टल में ले सकता हूँ। और यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ, इनका फ़ॉन्ट भी 12 कर देता हूँ और इनका फ़ॉन्ट मैं कर देता हूँ कुछ ये, और यहाँ पे मैं ओके कर देता हूँ। 12 की जगह मैं 16 भी कर सकता हूँ, तो थोड़ा सा बड़ा हो जाएगा कुछ इस तरह से। अब देखिए दोस्तों यहाँ पे थोड़ा कोलैप्स है इसलिए कुछ इस तरह से आ रहा है। अगर एक्सपेंड करके आप देखेंगे तो कुछ इस तरह से आएगा और प्रीव्यू में तो थोड़ा सा कंजस्टेड ही आएगा, इसलिए मैं कुछ अभी नहीं कह सकता। जब फाइनली हमारे पास रिजल्ट आएगा जब देखते हैं। अब यहाँ पे मैं इनका टेक्स्ट का जो कलर है वो मैं कर देता हूँ कुछ ब्लैक ही रहने देता हूँ, प्योर ब्लैक में। के मैं हंड्रेड परसेंट कर देता हूँ इसमें, और यहाँ पे मैं ज़ीरो कर दूँगा बाकी कलर्स, तो ये बिल्कुल ही ज़ीरो पे आ जाएगा। ओके करते हैं। अब यहाँ पे बैक में अगर आप कोई देना चाहें, जैसे मैं दे देता हूँ सियानी कलर हंड्रेड परसेंट दे देता हूँ, तो मैं ओके करता हूँ। तो यहाँ पे बैक में आप दे सकते हैं, या सियान से थोड़ा सा हटके कलर अगर आप देना चाहें ग्रीन में या ब्लू में या येलो में या ऑरेंज में, तो आप दे सकते हैं कुछ इस तरह से। या फिर आप ब्लैक या वाइट ही रख रहे हैं तो वाइट सही रहेगा। उसके बाद दोस्तों बॉर्डर अगर आप हटाना चाहते हैं तो हटा सकते हैं, बिलो का बॉर्डर आप रखना चाहें तो रख सकते हैं, राइट का बॉर्डर या लेफ़्ट का बॉर्डर अगर आप हटाना चाहें तो हटा सकते हैं। तो मैं इन सबको रखता हूँ, खाली अबव का बॉर्डर हटा देता हूँ। अब डिवाइडर में अगर आप वर्टिकल एंड स्मॉलर रखना चाहते हैं हॉरिजॉन्टल, तो आप वो भी रख सकते हैं। मैं इसमें ये सब रख लेता हूँ। एक्चुअली टेक्स्ट का अलाइनमेंट मैं सेंटर से दूंगा, सेंटर में अलाइनमेंट हो जाएगा। और यहाँ पे संडेज़ को भी मैं फ़ॉन्ट दे सकता हूँ, जैसे मैं फ़ॉन्ट दे देता हूँ इनको भी ये दे देता हूँ, और टेक्स्ट का कलर मैं रेड ही रहने देता हूँ, प्योर रेड कलर।
तो इस तरह से दोस्तों मैंने सारी फॉर्मेटिंग यहाँ पे कर ली है Calender की अपने। अब यहाँ पे मैं एक चीज़ करूँगा कि यहाँ पे मैं जनरेट कर दूँगा। जैसे ही मैं जनरेट पे क्लिक करूँगा यहाँ पे मेरा पूरा Calender एक ही पेज पे तैयार हो जाएगा। मैं इसका फ़ॉन्ट का साइज़ पहले और बदल देता हूँ, 16 ही रख देता हूँ एंड जनरेट कर देता हूँ मैं। जैसे ही मैं जनरेट करूँगा तो यहाँ पे हमारा Calender बन के तैयार हो जाएगा। यहाँ पे हमारे पास मैसेज आ जाएगा finish generating the calendar and okay press करता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे मैंने कुछ चेंज कर लिया है इसका लेआउट। अब देखिए ये प्रॉपरली डेट्स जो हैं वो एक साथ एक सिमेट्रिकल दिखाई दे रही हैं और यहाँ पे अब कुछ कंजेस्टेड नहीं दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे मेरे पास एक ऑप्शन आता है, मैं इसमें कोई अपनी पिक अगर ले लगाना चाहूँ तो मैं लगा सकता हूँ। तो दोस्तों मेरे पास फोल्डर है भगवान की पिक्चरों का, जिसमें मैंने बहुत सारी भगवान की पिक्चर्स रखी हुई हैं, जैसे माता रानी की है या फिर शिव परिवार की है। तो आप अपने हिसाब से कोई सी भी जो फ़ोटो आपको अच्छी लगे वो आप लगा सकते हो। जैसे मैंने यहाँ पे माता रानी की फ़ोटो लगानी है, वैसे भी आज से नवरात्रि स्टार्ट हो चुके हैं तो मैं माता रानी को प्रणाम करना चाहूँगा और आपको सबको नवरात्रि की शुभकामनाएं देना चाहूँगा, इसलिए मैं माता रानी की तस्वीर यहाँ पे लगाना चाहूँगा। तो मैं ये पिक्चर को ड्रैग कर लेता हूँ और हमारे Corel Draw में मैं ड्रैग करके इसको ले लेता हूँ और इसको थोड़ी बड़ी कर लेता हूँ पिक्चर को। यहाँ पे मैं कुछ इस तरह से रखना चाहूँगा और इसको राइट क्लिक करके मैं पावर क्लिप इनसाइड कर लेता हूँ इस स्क्वायर के अंदर, तो कुछ इस तरह से हो जाएगा। और यहाँ पे पावर क्लिप के कुछ ऑप्शन आ जाते हैं हमारे पास, जिसमें हम इसमें फिट कंटेंट प्रोपोर्शनली करेंगे तो ये कुछ इस तरह से आ जाएगा, या फिर फिल फ्रेम या स्ट्रेच या सेंटर कंटेंट रख देंगे तो कुछ इस तरह से आ जाएगा। और अब मैं ये चाहूँगा कि यहाँ पर मैं देख रहा हूँ कि कुछ स्पेस आ रहा है ऊपर से भी और नीचे से भी, तो मैं इसको ये वाला कलर फिल कर देना चाहता हूँ। तो मैं यहाँ पे आई ड्रॉपर टूल का यूज़ करूँगा और मैंने यहाँ पे ये कलर चूज़ किया। अब मैं इसमें ये कलर फिल कर देना चाहता हूँ तो ये पूरे स्क्वायर में फिल हो जाएगा। और यहाँ पे मैं एक काम करता हूँ दोस्तों, टेक्स्ट टूल से मैं लिख देता हूँ साल अपना। जैसे मैंने 2021 का Calender बनाया है तो 2021 का Calender आप देख सकते हो, यहाँ पे मैं लिख देता हूँ। और इसका फॉन्ट मैं कुछ इस तरह से फ्यूचर पीटी डेमी इटैलिक दे देता हूँ और इसको मैं बोल्ड कर देता हूँ। यहाँ पे यहाँ से मैं इन दोनों को सेलेक्ट करके यहाँ रख दूँगा कुछ इस तरह से, ताकि ये हाईलाइजेशन हो जाए इसका। और मैं इसका साइज़ थोड़ा सा छोटा कर देता हूँ ताकि ये जो आ, हमारा 2021 है वो आपका आ जाए सेंटर में। तो मैं यहाँ से इसको स्क्वायर के सेंटर में ले लेता हूँ सी प्रेस करके। ये मैं अलाइन एंड डिस्ट्रीब्यूशन के ऑप्शन या फिर आप कह सकते हो कि ट्यूटोरियल में मैं आपको बता चुका हूँ। अगर आपको देखना है तो मैं अपने आई बटन में उसका लिंक दे दूँगा और डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक दे दूँगा। और यहाँ से अब मैं लिखना चाहूँगा माता रानी का जो भी संदेश मैं देना चाहूँ वो लिख सकता हूँ। जैसे मैं हिंदी की टाइपिंग जानता हूँ तो इसलिए मैं हिंदी में लिखूँगा। और यहाँ से मैं शेप टूल से इसको थोड़ा सा पास कर देता हूँ वर्ड्स को इतना, और यहाँ पे मैं इसको शिफ्ट कर दूँगा। मैं इसी की कॉपी कर देता हूँ एक और, और इस टेक्स्ट को मैं मॉडिफाई करना चाहूँगा तो मैं लिख देता हूँ। और इसमें अब मैं थोड़ा सा मॉडिफिकेशन ये करना चाहूँगा, इसको मैं प्लस करता हूँ, कॉपी करता हूँ इसकी, और यहाँ से मैं पीछे वाले को थोड़ा सा एफ एल एफ ट्वेल्व प्रेस करके आउटलाइन दे देता हूँ। तो मैं यहाँ पे 10 या 12 पॉइंट तक आउटलाइन दे सकता हूँ, कॉर्नर्स राउंडेड कर देता हूँ, बिहाइंड फिल और स्केल विद ऑब्जेक्ट ऑन कर देता हूँ, और इसकी जो आउटलाइन आएगी वो मैं ब्लैक ही रखता हूँ। 12 की जगह मैं कर देता हूँ 8, तो कुछ इस तरह से आ जाएगा। और यहाँ पे जो आगे वाला टेक्स्ट है इसमें मैं कलर फिल कर देता हूँ, ये वाला कलर फिल कर देता हूँ और इसको मैं रख देता हूँ यहाँ कुछ इस तरह से। और इन दोनों को मैं फिर सेलेक्ट करूँगा और हल्का सा नीचे कर दूँगा ताकि ये बाहर ना जाएं, कुछ इस तरह से। यही फॉर्मेटिंग मैं यहाँ पे भी कर देता हूँ। तो दोस्तों यहाँ पे हमारा Calender तैयार हो गया है। आप 2021 को भी थोड़ी सी आ, कह सकते हैं कि डिज़ाइनिंग में अगर रखना चाहें तो रख सकते हैं इस तरह से। तो देखिए दोस्तों यहाँ पे आप कितनी आसानी से नए साल का Calender बना सकते हैं और इन्हीं में ही सारी जनवरी में आपकी जो भी छुट्टियाँ थी वो डिक्लेयर हो गई थी। जो ये आप रेड कलर से हाईलाइट देख रहे हैं वो सारे आपके हॉलीडेज़ के ही डेज़ हैं। तो इस तरह से दोस्तों आप नॉर्मल Calender बना सकते हैं। आज के लिए इतना ही। मेरा ट्यूटोरियल अगर आपको पसंद आया हो तो प्लीज़ इसे लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और सीखते रहिए ग्राफिक डिज़ाइनिंग Corel Draw में। मैं आगे आपको फ़ोटोशॉप के भी डिज़ाइनिंग्स और बताऊंगा और हम macros का यूज़ भी देखेंगे कि हम macros में और कितने तरीके के macros बना सकते हैं, वो भी मैं आगे के ट्यूटोरियल्स में बताऊंगा। आज के लिए इतना ही, थैंक यू.